Hi friends and welcome to CareerKul, the educational Gurukul. बहुत ही जल्दी हम लोग mba के जो कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन लेना शुरू करेंगे, क्योंकि mba का कैट हो चुका है एंड जो 2 लाख स्टूडेंट्स जिन्होंने दिए हैं एग्जाम, 2 लाख 2.5 लाख, उनमें से कुछ ही स्टूडेंट्स, हम लोग एक अनुमान अगर ले भी लें जस्ट एन अप्रोक्सीमेशन, तो 10% स्टूडेंट से ज़्यादा, uh, जो स्टूडेंट्स हैं उनको 90% स्टूडेंट्स को एक्चुअली ये आइडिया नहीं होता है कि हम किस कॉलेजेस में जाएं। उनकी दूसरी प्रॉब्लम ये होती है कि फॉर एग्जांपल उन्हें अगर आईआईएम का नाम पता है या एमडीआई का नाम पता है या फिर कुछ और फेमस कॉलेजेस ले लें जो गवर्नमेंट के हैं, चलिए बीएचयू हो गया, एएमयू हो गया, इसके अलावा हम कहाँ जाएं, ये एक प्रॉब्लम होती है नंबर वन। दूसरा, अगर नाम पता भी होता है तो क्योंकि we are always comparing them with these colleges, ये लेफ्ट वाले कॉलेजेस, तो हमेशा जब हम जाते हैं तो वी आर ऑलवेज थिंकिंग कि नहीं, यहाँ से हमारा करियर पाथ उतना अच्छा तो नहीं हो पाएगा जितना अच्छा जो है शायद हम लोगों का करियर पाथ यहाँ से हो जाता। And we always sort of live in a so, मतलब less in a very self esteem जो है हम उसको we live in a very low self esteem, and ये इफेक्ट करती है हमारे वर्क को, ये इफेक्ट करती है हमारे वर्क को। और ये चीज़ हमको देखनी पड़ेगी कि करियर पाथ जब हम चूज़ कर रहे हैं तो हम राइट कंपैरिजन्स करें और हम ये बात याद रखें कि इररिस्पेक्टिव ऑफ किस कॉलेज से आप जा रहे हैं, इररिस्पेक्टिव आपका पर्सनल टैलेंट आपको हाईएस्ट ग्रोथ पे ले जा सकता है। ये बात हमें याद रखनी पड़ेगी क्योंकि उसमें एक ट्रुथ है और कई कॉलेजेस में से उसमें ज़्यादा पॉसिबल होता है और one of them is Nirma University की आप एक अच्छी जगह पहुंच सकते हैं, ये आप पे बहुत ज़्यादा निर्भर करेगा। Nirma University के स्टैट्स काफ़ी अच्छे हैं। So let us start. These are our services. If you are interested you can look in the description, there are our specific fees for different services, you can take them. Our chief mentor for MBA is Miss Kriti. She is currently the director for B2B in First National Bank of Omaha, USA. And this is the content that we usually follow. You can just have a look as how we will go through our slides. हम लोग की समरी शीट ये है, इसमें हम लोग ज़्यादातर बातें लिख देंगे जिससे एक आइडिया आपको कॉलेज का हो जाए, so that you do not misjudge the college. ठीक है, ये 2013 में, 2003 में स्टैब्लिश्ड है, so that means almost 17 years old है। Plus the second thing is ये बीटेक में काफ़ी फेमस ऑलरेडी इस वक्त बना चुका है अपना नाम, प्लस ये बीटेक में बाद में आया है। mba इसका, MBA for this college is the primary course, the flagship course. तो ये काफ़ी अच्छा एक चीज़ हो जाती है। रैंक में ये टॉप 50 में ही रहा है और करंटली अगर आप देखेंगे तो इसका जो कंपैरिजन अगर होता है तो 4 से होगा, 4 बिजनेस स्कूल दिल्ली, बीएचयू से होगा, एएमयू से होगा, आईएमटी से होगा, आईएमटी गाजियाबाद और अलायंस कॉलेज से होगा। इन टर्म्स ऑफ कि इनके स्टैटिस्टिक्स उनके आसपास हैं, बहुत दूर नहीं हैं। फैकल्टी की बात करते हैं, फैकल्टी इनके पास काफ़ी अच्छी है। फैकल्टी को हम काफ़ी अंडर रेट कर देते हैं, बट mba कॉलेज में अगर आप फैकल्टी को अंडर रेट करते हो एंड you think कि नहीं हम सीधे बस हमें प्लेसमेंट से ही मतलब है, <coughs> तो जो चीज़ आप कंपनी में जाके सीखोगे वो बहुत लेट सीखोगे। आप वही चीज़ कॉलेज में भी सीख सकते थे अपने प्रोफेसर के साथ। इसलिए फैकल्टीज हमको ज़रूर देखना है कि कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस अगर उन फैकल्टीज़ के पास है तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। अगर पीएचडी का एक्सपीरियंस है तो भी अच्छी चीज़ है, बट हमारे communication, जब पीएचडी के प्रोफेसर से हम communication करेंगे तो थोड़ा डिफरेंट टाइप का होगा, बिकॉज उन लोग की जो नॉलेज है वो केस स्टडीज से आई है बहुत सारी। तो we have to also read case studies and understand what sir और मैम इज सेइंग। जब कोई कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस लेके आ रहा होता है और अगर वो सेल्स मार्केटिंग में होता है तो आप उससे नॉर्मल बात कर सकते हैं एंड उससे आप वो नॉर्मल बात से भी बहुत सी चीज़ें समझ सकते हैं, क्योंकि वो उन्होंने उस चीज़ में काम किया है और उनके क्लाइंट्स और वो जहाँ पे काम किया वो इंडिया में किया है, तो इंडियन एनवायरनमेंट और कल्चर के हिसाब से या बाहर के कल्चर के हिसाब से वो आपको बता सकते हैं। ठीक है, इसका प्लेसमेंट अब हम देख लेते हैं। अभी फैकल्टी के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी और आपको देंगे। फैकल्टी के बारे में हम लोग के बाद हम लोग देख लें इनका प्लेसमेंट। इनका प्लेसमेंट लगभग जो है इनके यहाँ 350 स्टूडेंट्स हर साल आए हैं और उनमें से लगभग जो है 260, 270 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हो जाता है, तो दैट इज ऑलमोस्ट 74% स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हो जा रहा है। जब भी प्लेसमेंट्स mba कॉलेजेस में वो लोग देते हैं और वो 74, 75, 80% के आसपास है, दिस इज गुड, क्योंकि हमें याद रखना है कि निरमा गुजरात में है और कई ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो गुजरात के ही होंगे और वो अपने बिजनेस में जाने में इंटरेस्टेड होंगे। तो इस स्टैट से हमें डरना नहीं है एंड हमें ये समझना है कि ऐसे स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं। और जिस स्टैट्स, ये स्टैट्स के बावजूद जिस तरह की कंपनीज में वो भेज रहे हैं या जो कंपनीज वो आ रही हैं वहाँ पे, वो काफ़ी अच्छी हैं और काफ़ी काफ़ी अच्छी प्रोफाइल्स में लेके जा रही हैं। और इनकी मीडियन सैलरी जो है वो एट लैक्स पर एनम है मीडियन सैलरी। और मीडियन सैलरी का मतलब ये हो जाता है कि जितने भी स्टूडेंट्स प्लेस हुए हैं उनमें से आधे, that means one three zero, one thirty students ऐसे हैं जिन्हें या तो एट लैक्स या एट प्लस मिला है। इनकी हाईएस्ट सैलरी जो है, इनकी हाईएस्ट सैलरी नॉर्मली जो रेंज करती है इस बार 2020 में जो है इनकी हाईएस्ट सैलरी एक्चुअली 13 लैक्स के आसपास रह गई, क्योंकि मार्केट ही थोड़ा उस तरह का ही था। नहीं तो नॉर्मली जो इनके डिफरेंट ईयर्स में रही है that is always ranging between, highest salaries ranging between 18 to 24 lakhs per annum.
जो कि अच्छा है क्योंकि ये आता है 1.5 लैक्स इन हैंड, 1.2 लैक्स और 24 लैक्स आता है 2 लैक्स और इन हैंड आप मान के चलिए कुछ नहीं तो 160 के करीब आ जाता है। And these are very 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 good figures for a role which is at middle management. अभी आपके पास ग्रोथ का बहुत अपॉर्चुनिटीज रहेंगी क्योंकि कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो आपको डायरेक्टली मिडिल मैनेजमेंट अच्छी कंपनीज में पहुंचा देंगे, वहां से आपके पास ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज काफी ज्यादा होंगी। ठीक है, इनकी फैकल्टीज के बारे में मैं एक और चीज आगे बता देता हूं। अब आप यहां पे देखेंगे तो इनको 7 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है, जिनमें से ए, इनका industry experience, 7 years of industry experience जो है वो फाइनेंस डोमेन में है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब इन्हें पूरे इंडस्ट्री का आइडिया है, ये कल्चर आपको बता सकते हैं किस तरह का है वहाँ। And 5.5 years of academic experience है, ठीक है, बट 7 इयर्स ऑफ ये, ये बहुत वैल्यूएबल है स्टूडेंट प्रोस्पेक्टिव के हिसाब से। <coughs> ये जो, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कंसल्टेंसी के प्रोस्पेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोग इन्हें कंसल्टेंसी के लिए अप्रोच करेंगे तो फिर वो उस कंसल्टेंसी में अपने पीएचडी स्टूडेंट्स को रख सकते हैं, या फिर हो सकता है अपने mba स्टूडेंट्स को भी कहें कि आप काम करिए रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स में। और इंडस्ट्री इसलिए क्योंकि आप इनसे बात करेंगे तो आप इंडस्ट्री का कल्चर समझ सकते हैं। इन मैम को भी, इन मैम के साथ भी अगर आप बात करना चाहें आप देख लीजिए, इनकी इन्फॉर्मेशन की वेबसाइट पे अवेलेबल है। Please take due appointments before contacting her. इनकी जो पीएचडी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक में, वो है वर्क प्लेस स्पिरिचुअलिटी। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसकी एप्लीकेशन इंडियन कल्चर में हो सकती है कि नहीं। इसका एक आंसर है कि इंटरनली तो जो, अ, इंडियन है वो कल्चर्ड है, बहुत पुरानी सभ्यता चली आ रही है, तो स्पिरिचुअलिटी उसका पार्ट है। रिलीजन की मैं बात नहीं कर रहा, मैं स्पिरिचुअलिटी की बात कर रहा हूँ। और वर्क प्लेस स्पिरिचुअलिटी आने वाले टाइम में इस वक्त सेंसिटिविटी की ट्रेन, सेंसिटिविटी ट्रेनिंग के नाम से बहुत ज़्यादा जानी जा रही है, बहुत ज़्यादा जानी जा रही है। तो ये जो फील्ड है इसमें बहुत लोग जा रहे हैं। This is one of the highest paid fields currently in US. Sensitivity training यानी कि डिफरेंट कल्चर्स को समझना और मैनेजमेंट में उसको <clears throat> इंक्लूड करना। <coughs> ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी मैम हो जाती है, इनके काफ़ी अच्छे रिसर्च पेपर्स हैं, तो फैकल्टी इनकी, अ, अच्छी है, नो डाउट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ बातें इनमें और मैं बता दूं कि इनका जो प्लेसमेंट हुआ है ये हमने पुराना यहाँ पे रखा है, अ, 22 लैक्स का, बट इनका 2020 में जो हुआ है वो नियरली 13 लैक्स का हुआ है, 2019 में इनका नियरली 19 लैक्स का हुआ है। अ, हाईएस्ट प्लेसमेंट, हाईएस्ट प्लेसमेंट इनका इतना हुआ है। एक और चीज़ मैं बता दूं कि किस तरह की कंपनीज आई हैं और किसकी बढ़त ज़्यादा हुई है। फर्स्ट बैंकिंग एंड फाइनेंस, तो बैंकिंग बी एस एफ आई लिख देता हूं मैं, banking, security, finance and insurance, ये कंपनी सबसे ज़्यादा आई थी जब, अ, पैंडेमिक चल रहा था, और इसके पहले भी ये कंपनीज अच्छा खासा आती रही हैं, मतलब 17-18% ये कंपनीज आती हैं, और आईटी भी काफ़ी आई है। तो आप अगर इस सेक्टर से आ रहे हो, इस सेक्टर से आप आ रहे हो, और एक चीज़ यहाँ पे ये है कि ये फ्रेशर्स का कॉलेज बहुत है, मतलब कि यहाँ पे 75% बच्चे जो हैं वो फ्रेशर्स हैं।
ये मैं क्यों बता रहा हूँ, अगर आपको डर लग रहा है कि मैं यार मैं फ्रेशर हूँ, मेरे पास जॉब एक्सपीरियंस तो है नहीं और इस वजह से मैं केवल आईआईएम में ही जाके पढ़ूंगा, तो आईआईएम में आप देख लीजिएगा फ्रेशर्स कितने हैं और यहाँ पे देख लीजिएगा फ्रेशर्स कितने हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर यहाँ अगर आपके टॉप कॉलेजेस में नहीं हो रहा है तो इसे आप प्लीज़ अंडर वैल्यू करके मत जाइए। यहाँ आपके जैसे बहुत से लोग हैं <coughs> और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंपनीज भी आ रही हैं। So this is a very good area जिसको आप एक्सप्लोर करें। 75% जो हैं फ्रेशर्स हैं और केवल 10% ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो या तो 2 या फिर 2 प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस लेके आए। केवल 10%, दैट मीन्स केवल 30 स्टूडेंट्स हैं। और इन 30 स्टूडेंट्स से अगर आप सही से communication करते हैं तो they can really tell you कि कंपनीज में इस वक्त क्या एनवायरनमेंट है, क्या कल्चर है, क्या चेंजेस हैं। सो सॉर्ट ऑफ ये पूरी बातें इसमें कंप्लीट हो जाती हैं। एक इंटर्नशिप्स का और बचता है। देखिए, किसी भी अच्छे कॉलेज को अगर आपको पहचानना है तो आप उनके स्टूडेंट से पूछिए इंटर्नशिप्स कहाँ पे करी और कितना पैसा मिला, तो ये कॉलेज की रेपुटेशन को बहुत ज़्यादा बताता है। इनके वहाँ Royal Enfield plus retail, Royal Enfield plus retail की काफ़ी कंपनीज आई। रिटेल एज अ मार्केट बहुत ज़्यादा बड़ा है एंड प्लस ये पेंडेमिक से अनटच रहा है, प्लस ये ऑनलाइन जाने में बहुत तेज़ी से ऑनलाइन स्ट्रैटेजीज अपनी बना रहे हैं इंटरनेशनल प्लेयर्स भी। और इनमें से आप ले लीजिए सी के या फिर आई एफ बी, जो आई एफ बी रिटेल पूरी तरह से नहीं है, <coughs> इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं बट रिटेल स्टोर्स हैं। तो यहाँ पे जो एवरेज इनका जो गया था, अगर हम सबका मान लें इंटर्नशिप्स का, तो तकरीबन 13,000 करीब पेड पेमेंट आया है इन्हें, और रॉयल एनफील्ड ने 75,000 दिया है। मैं मान के चल रहा हूँ अगर आप, अगर आपको 10,000 भी मिल जा रहा है आपकी उसके लिए, सो ये कोई बुरा नहीं है। मैं कहूँगा ये बहुत अच्छा है आपको अगर इंटर्नशिप्स के लिए मिल जा रहा है, because we need that exposure somehow, otherwise it would be a problem. तो ऑलमोस्ट सारी बातें हो गई हैं। इनके जो फैकल्टीज़ हैं कहाँ से पढ़े हैं मैं ये भी बता देता हूँ। तो कॉर्पोरेट वाली बात तो कर ली है, बट इनके वहाँ मैक्सिमम पी एच डीज़ हैं, एक अच्छी बात ये है। एंड सेकेंडली इनके यहाँ अच्छी बात एक जो और है वो है कि आई आई एम से भी इनके वहाँ फैकल्टीज़ हैं, जैसे कि for example I I M Kozhikode. And <clears throat> इसके अलावा आ, सारी बातें ख़त्म हो चुकी हैं यहाँ पे। एंड दो डोमेन्स की मैं बात यहाँ पे आपको बता दूँ जिन्होंने 2020 में इनके वहाँ भी, इनके वहाँ अपने वहाँ, मतलब इनकी डेटा रिपोर्ट अवेलेबल है, आप देख सकते हैं, नहीं तो आपको चाहिए हो तो आप व्हाट्सएप कर दिए, हम भेज देंगे। <clears throat> 2020 में दो फील्ड्स जो आगे आई हैं जिनमें तकरीबन 5% का ग्रोथ हुआ है, वो डेटा एनालिटिक्स है एंड कंसल्टिंग है। तो आप कंसल्टिंग में ज़रूर ध्यान दीजिए कि एग्जैक्टली क्या काम होता है।
और कैसी है। लास्ट में आरओआई थोड़ा देख लेते हैं, इनका ग्रैंड टोटल जो आ रहा है हॉस्टल फीस हटा के है ये, तो हम हॉस्टल फीस इसमें देखिए टोटल ईयर फीस लिखा है, अदर फीस लिखा है और ट्यूशन फीस लिखा है। तो इनकी जो टोटल फीस होगी I think so nearly twelve lakhs के करीब होगी, ट्वेल्व लैक्स से लेके फोर्टीन लैक्स तक। ये प्लीज़ चेक कर लीजिएगा ये एक चीज़ एक बार, क्योंकि मुझे आरओआई निकालने के लिए ये चाहिए होता है। आरओआई में मैं ये भी नहीं देखता हूँ कि आपने प्रीवियसली जॉब किया है कि नहीं किया, क्योंकि आरओआई चेंज हो जाएगा। बट हम जनरली बस इस वक्त देख रहे हैं जो मीडियन सैलरी उसके हिसाब से, तो 80% आरओआई आ रहा है। और क्योंकि यहाँ ज़्यादा फ्रेशर्स पढ़ रहे हैं तो 80% से हम थोड़ा कम कर लें, अगर हम 75% भी कर लें हॉस्टल फीस वगैरह मिला के, लेकिन इंटर्नशिप्स भी क्योंकि आपको मिल रही हैं वहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, तो हम इसे 80% के आसपास ज़रूर रखेंगे। और 80% बहुत अच्छा है। 65 हमारे मेथड में हमने देखा है कि अगर 65% भी आरओआई आता है तो वो गुड है। टॉप के जो कॉलेजेस हैं आईआईएम्स में, उनमें ही आरओआई 100% आ रहा है। और ये 100% तब आता है जब हम मीडियन सैलरी यानी कि 50% बच्चों को जो है 100% आरओआई मिल रहा है, 50% को 65 मिल रहा है, यहाँ पे 50% को 80 मिल रहा है। और ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे ठीक ठाक 65% आरओआई सबको मिल ही जाएगा। और ये हमारा डिमार्केशन है इस मेथड पे। So thanks a lot, this was CareerKul the educational Gurukul. I hope you like the video and और कोई कॉलेजेस हो आप ज़रूर बताइए। एंड mba के लिए हम लगातार कॉलेजेस के बारे में आपसे बात कर रहे हैं। And, uh, if you want our services, our services are in the description. Do like the video and do subscribe to the channel. Thank you very much.